Hello दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ Ankurit Matki ke Pakode, वड़े भी बोल सकते हैं। ये मटकी एक दाल होता है, ये साबुत दाल है, इसके अंकुर मैंने घर पर बनाया है और उससे मैं pakode बनाने वाली हूँ। ये pakode बहुत ही खाने में टेस्टी होता है और बहुत ही हेल्दी भी होता है क्योंकि इसमें अंकुर है। और ये ऊपर से देखिए कितना क्रिस्पी है, कुरकुरे है, अंदर बहुत ही सॉफ्ट है और अंदर तक बहुत ही अच्छे से पका हुआ है, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए फिर देर ना करके फटाफट शुरू करते हैं, देखते हैं कैसे बनाया जाता है। मैंने छोटा सा एक लहसुन लिया है, पूरा लहसुन ले लिया छीलकर, एक इंच अदरक का टुकड़ा और अपने स्वाद के हिसाब से हरी मिर्च ले लिया। इनको हम क्या करेंगे, क्रश कर लेंगे, मतलब कि कूट लेंगे। ये देखिए मैंने कूट कर ले लिया। और यह देखिए हमारी मटकी है। ये मटकी जो साबुत दाल होता है उनको मैंने घर पर ही भिगोया था और घर पर ही अंकुर के लिए बिठाया था, मतलब कि अंकुर घर पर बनाया है, तो इसलिए इसको दोबारा धोने की ज़रूरत नहीं है। मैंने अच्छे से धोकर ही अंकुर के लिए बिठाया था। देखिए बहुत अच्छे से अंकुर आ चुके हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से अंकुर आ चुका है। अभी इनको हम डायरेक्टली पात्र में डाल लेंगे। ये देखिए अंकुर कितना अच्छा सा है। इनको अभी हम प्रोसेसिंग करते हैं। इसके साथ साथ डाल देंगे जो अभी क्रश करके रखा था मसाले, वो डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और ये देखिए बारीक कटा हरा धनिया है, आधा कप जितना है, डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। इसके साथ हमें डालना है बेसन। एक छन्नी ले लिया मैंने क्योंकि बेसन में ज़्यादा गुठलियाँ थी तो इसलिए मैंने छन्नी से छान कर डाला है। थोड़ा थोड़ा करके डालना है और मिलाना है। एक चीज़ तो मैं भूल ही गई थी, ये देखिए एक तिहाई छोटी चम्मच garam masala और आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा धनिया का पाउडर यहाँ पर मैंने डाल दिया है, मिला लेंगे, पहले ही डालना था। यहाँ और थोड़ा सा बेसन लेंगे, हमें थोड़ा थोड़ा करके डालते जाना है और मिलाते जाना है, चेक करते जाना है हमें कितना चाहिए। एग्जैक्ट क्वांटिटी तो नहीं बता सकते, थोड़ा थोड़ा करके डालना है और मिलाकर चेक करना है। इसके साथ साथ हमें डालना है थोड़ा सा Baking soda, बहुत ही थोड़ा सा डालना है। देखिए बिल्कुल एक pinch जितना, बहुत ज़्यादा मत डाल दीजिएगा। तो ये देखिए एक pinch जितना Baking soda ले लिया, डाल देंगे। और अभी मेरा चम्मच का काम ख़त्म हो चुका है, अभी चम्मच से नहीं हो पा रहा है तो मैंने हाथ साफ़ कर लिया, मतलब कि धो लिया। अब मैं हाथ से मिला। हमारी मटकी बहुत ही सूखी है और इसके साथ मैंने प्याज भी डाला नहीं है। आप चाहे तो प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाला, इसमें मुझे नहीं पसंद है। तो इसके साथ थोड़ा पानी डालना है।
बहुत ही थोड़ा सा पानी डालेंगे, मिलाकर चेक करेंगे कि पकौड़े बंध रहा है कि नहीं।
बहुत ही थोड़ा सा पानी डालेंगे और मिलाकर चेक करेंगे कि हमारी।
और थोड़ा सा बेसन चाहिए, मैंने थोड़ा सा बेसन और डाल दिया। ये बेसन पहले से ही छाना हुआ है, तो और थोड़ा सा पानी चाहिए। मतलब कि हमें ऐसे करके एडजस्ट करके देखना है कि पकौड़े कहाँ तक बंध रहा है। मतलब कि जब पकौड़े बंद पा रहा है तब हमें इसको स्टॉप करना है। देखिए हो चुका है। यहाँ मैंने कढ़ाई बिठाया है, मतलब कि फ्राई पैन बिठाया है, तेल डाला है। shallow fry करेंगे इसलिए बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। हीट ऑन कर दिया, तेल गर्म हो चुका है। अभी ये देखिए हाथ में गोल करके लिया है लड्डू जैसा। अब इसको तेल पर बिठाकर अच्छे से दबाकर चपटा कर देंगे। ऐसा करके सारे डाल देंगे। जितना आता है फ्राई पैन में उतना डाल देंगे और थोड़ी देर वेट करेंगे। जब किनारे से लाल लाल सा दिखने लगेगा तब हम इसको पलट देंगे। आराम से धीरे से पलटना है ताकि ये टूटे ना। और हीट मीडियम से लो तक रखना है, मतलब कि लो टू मीडियम के बीच में रखना है ताकि ये ऊपर से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और अंदर से भी अच्छे से पक जाए। ऐसा ना हो कि ऊपर से अच्छे से लाल कलर आ चुका है, क्रिस्पी हो चुका है, लेकिन अंदर से कच्चे है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए हाई हीट बिल्कुल ना रखें, मीडियम और लो के बीच में रखें। पलट पलट के दोनों साइड से अच्छे से लाल कलर करके फ्राई कर लिया। अब हम इसको निकाल लेंगे। किचन टॉवल पर या तो किचन टिश्यू पर निकालें ताकि एक्स्ट्रा तेल अब्जॉर्ब हो जाए। सारा निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसी कढ़ाई में बाकी बैच भी बिठा देंगे। देखिए मैंने सारा निकाल लिया है। और इसी कढ़ाई में क्या करेंगे, बाकी जितना था उतना भी डाल देंगे फ्राई होने के लिए। इतना भी हो चुका है, देखिए इनको भी निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारे पकौड़े बनकर बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट भी है और अच्छे से पका हुआ भी है। देखिए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ।
देखिए अंदर तक बहुत ही अच्छे से पका हुआ है। मैंने हल्दी नहीं डाला है, आप चाहे तो हल्दी भी डाल सकते हैं तो पकौड़े के कलर बहुत ही अच्छा आएगा और भी अच्छा आएगा। ये पकौड़े खाने में बहुत ही टेस्टी है दोस्तों। शाम को चाय के साथ अगर ये पकौड़े आप सर्व करेंगे ना, चाय का मज़ा दोगुना नहीं चार गुना हो जाएगा। आप भी इस तरह से Matki ke Pakode बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए सेफ़ रहे, स्वस्थ रहे और खाते रहे। Bye bye.